नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नैना और आप देख रहे हैं News thirty one Uttarakhand. Uttarakhand के कई जिलों में कहर बरपाने के बाद भी मौसम नरम रुख अपनाने के मूड में बिल्कुल नहीं है। राज्य में मैदान से लेकर पहाड़ तक बीते चौबीस घंटों से लगातार कई इलाकों में भारी बारिश हो रही है, जिसके चलते टिहरी में नेशनल हाईवे अट्ठावन के बीच में सड़क का एक बड़ा हिस्सा टूट गया है, जिससे आवाजाही पूरी तरह से बंद हो गई है। तो चलिए आपको भी दिखाते हैं टिहरी से सामने आई ये खौफनाक तस्वीरें।
पूरा पहाड़, पूरी रोड ही धस चुकी है यहाँ, पूरा पहाड़ खत्म हो चुका है।
उत्तराखंड के पहाड़ों में हो रही भारी बारिश के कारण कई जिले प्रभावित हुए हैं। राज्य में एक बार फिर मौसम विभाग की भविष्यवाणी सटीक हुई है। ऐसे में जो आप तस्वीरें देख रहे हैं वो टिहरी जिले से सामने आई है, जहां भारी बारिश के चलते नेशनल हाईवे अट्ठावन के बीच में से सड़क का एक बड़ा हिस्सा टूट गया। गनीमत रही कि जब ये हादसा हुआ तब मौके पर कोई भी व्यक्ति मौजूद नहीं था, जिससे समय रहते एक बड़ा हादसा टल गया। आपको बता दें कि टिहरी जिले से गढ़वाल जाने वाले सारे नेशनल हाईवे बंद हो चुके हैं। वहीं सारे मार्गों से आवाजाही पूरी तरह से ठप हो गई है। ऐसे में आज फकोट में नेशनल हाईवे अट्ठावन में सड़क का एक बड़ा हिस्सा भारी बारिश से धराशाही हो गया, जिससे पूरा हाईवे बंद हो गया है। जानकारी के मुताबिक ऋषिकेश बद्रीनाथ मार्ग पर शिवपुरी में सैकड़ों लोग कल शाम से फंसे हैं। ऐसे में अंदाजा लगाया जा सकता है कि मानसूनी बरसात इस बार राज्य में कितना कहर मचा रही है।
हाँ जी हाँ, देखिए पूरा वहां से पूरा पूरा नहर पूरा बंद हो गया था खाला, तो इस चक्कर में यहाँ पूरा पानी आया तो पूरी रोड जाम हो चुकी है, पूरा रोड टूट चुका है। देखिए ये देखिए पूरा हो चुका है।
उत्तराखंड से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।